आइए आज हम लोग पढ़ते हैं भारतीय स्वतंत्रता संग्राम। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम आधुनिक इतिहास का एक महत्वपूर्ण अध्याय है, जिससे संबंधित बहुत सारे क्वेश्चंस छोटे से बड़े एग्जामों तक आते रहता है। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम दसवां क्लास का भी एक अध्याय है, ट्वेल्थ में भी पढ़ना है। उसके बाद जितना भी कंपटीशन होता है और जिसमें जी एस जी के से क्वेश्चंस आते हैं, उसमें भारतीय संग्राम भी एक महत्वपूर्ण है। तो आधुनिक भारत के अंतर्गत आने वाले भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के विषय में हम लोग थोड़ा सा शॉर्ट जानते हैं और इसके संबंधित कई वीडियोस आपको डालेंगे, इससे संबंधित कई वीडियोस डालेंगे हम, आप देखते रहिए, समझते रहिए और पढ़ते रहिए। तो इसमें हम शुरुआत किए हैं कांग्रेस की स्थापना से। इससे पहले भी भारतीय स्वतंत्रता संग्राम का शुरुआत तो सन्यासियों ने किया था, प्रथम विद्रोही सन्यासी ही थे, बट ज़्यादा जो काम शुरू हुआ था वह शुरू हुआ कांग्रेस के स्थापना के बाद। तो कांग्रेस की स्थापना की बात हम लोग करने जा रहे हैं कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना बहत्तर प्रतिनिधियों के द्वारा अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी ईस्वी में बॉम्बे के गोकुल तेज प्रताप गोकुल दास तेज प्रताप संस्कृत महाविद्यालय में ए ओ ह्यूम द्वारा किया गया था। इससे चार क्वेश्चंस आपको बनते हैं कि भारतीय राष्ट्र जो स्वतंत्रता संग्राम में कांग्रेस की स्थापना हुआ उस समय उसके कितने प्रतिनिधि थे, तो बहत्तर थे। स्थापना कब हुआ, तो अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी को हुआ था। कहां पर हुआ था, तो जगह महाराष्ट्र के बॉम्बे, जिसको आज हम लोग मुंबई कहते हैं, गोकुल दास तेज प्रताप संस्कृत महाविद्यालय में हुआ था। और संस्थापक कौन थे, तो उनका नाम था ए ओ ह्यूम, ए ओ ह्यूम। और उस समय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन बने थे, तो प्रथम अध्यक्ष का नाम था व्योम चंद्र बनर्जी, व्योम चंद्र बनर्जी प्रथम अध्यक्ष। तो इस तरह से आपको मैंने बताया कि एक क्वेश्चन यहाँ पर हुआ, दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर, तीसरा क्वेश्चन जो है कि कहाँ पर हुआ था स्थापना, यहाँ से हो गया। चौथा स्थापना किसने किया, और पांचवा क्वेश्चन आपका बनता है कि इसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे। तो एक लाइन अगर कंप्लीट कर लेते हैं तो आपको पांच ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर याद हो जाता है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना बहत्तर प्रतिनिधियों के द्वारा अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी को बॉम्बे के गोकुलदास तेजपाल संस्कृत महाविद्यालय में ए ओ ह्यूम के द्वारा किया गया था। और प्रथम अध्यक्ष कौन थे कांग्रेस के? तो व्योम चंद्र बनर्जी, व्योम चंद्र बनर्जी। अब हम आते हैं उसके बाद आ, Bangal vibhajan एक महत्वपूर्ण घटना रहा है, बंगाल का विभाजन। इसके लिए कई आंदोलन भी हुए हैं, स्वदेशी आंदोलन हुए हैं। बताएंगे आपको हम कि लॉर्ड कर्जन ने, किसने? लॉर्ड कर्जन ने बीस जुलाई उन्नीस सौ पाँच ईस्वी को Bangal vibhajan की घोषणा कर दिया। तो इससे क्वेश्चन बनता है कि Bangal vibhajan कब हुआ था? तो बीस जुलाई उन्नीस सौ पाँच ईस्वी को हुआ था। और किसके समय हुआ था? तो उस समय जो हमारे यहाँ के वायसराय थे उनका नाम था लॉर्ड कर्जन। लॉर्ड कर्जन के समय में बंगाल विभाजन हुआ था। कब? उन्नीस सौ पाँच, बीस जुलाई उन्नीस सौ पाँच, बीस जुलाई उन्नीस सौ पाँच। उसके बाद पांच के बाद छह में घटना हुआ कि उन्नीस सौ छह के कोलकाता अधिवेशन में दादा भाई नौरोजी नौरोजी ने अपनी अध्यक्षता वाली में प्रथम जो है कि स्वराज, देखिए एक होता है पूर्ण स्वराज और एक सिर्फ स्वराज है, तो स्वराज की मांग जो किए थे वह कौन किए थे? दादा भाई नौरोजी। कब किए थे? तो उन्नीस सौ कब छह में, उन्नीस सौ छह में स्वराज की मांग किए थे। भारत में प्रथम बार अंग्रेजों से स्वराज की मांग किया गया था। किस अधिवेशन में? कोलकाता अधिवेशन उन्नीस सौ छह में। और किसने किया था मांग? तो दादा भाई नौरोजी ने किया था। और उसके अध्यक्ष भी कौन थे? दादा भाई नौरोजी थे। याद रखना है कि उन्नीस सौ छह में कोलकाता अधिवेशन में दादा भाई नौरोजी ने अपनी अध्यक्षता में पहली बार जो है कि स्वराज की मांग किया गया। उसके बाद आता है स्वदेशी आंदोलन। जैसे कि बताए हैं आपको कि जब Bangal vibhajan हो गया तो बंगाल विभाजन भारतीयों को अच्छा नहीं लगा, तो उस समय आंदोलन किया गया। तो स्वदेशी आंदोलन के तरीकों को शुरू हुआ। स्वदेशी आंदोलन Bangal vibhajan को रोकने के लिए हर जगह आंदोलन किया गया। बाद में मीटिंग होते समय एक बार जो है कि कांग्रेस में फूट पड़ गया, कांग्रेस दो भागों में बट गया। कब? उन्नीस सौ सात में स्वदेशी आंदोलन के तरीकों को लेकर उन्नीस सौ सात में कांग्रेस नरम दल और गरम दल नामक दो दलों में बट गया। उस समय उसके अध्यक्ष कौन थे? रास बिहारी बोस। यहां से तीन क्वेश्चंस बनते हैं कि किस आंदोलन के बाद कांग्रेस दो दलों में बट गया, तो याद रखिएगा किस आंदोलन? स्वदेशी आंदोलन। कब बटा? तो उन्नीस सौ सात में बटा। कौन? नरम दल और गरम दल। और जिस समय बटा उस समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो याद रखिएगा रास बिहारी बोस थे।
आगे हमारा है कि तेईस दिसंबर उन्नीस सौ बारह को रास बिहारी बोस ने दिल्ली में रास बिहारी वायसराय लॉर्ड हार्डिंग पर बम फेंके थे। देखिए रास बिहारी बोस जो यहाँ पर है वह वायसराय लॉर्ड हार्डिंग पर कब बम फेंके थे? तो तेईस दिसंबर उन्नीस सौ बारह को। क्यों फेंके थे? आपको याद होगा कि इससे पहले जो लॉर्ड हार्डिंग है वह दिल्ली में भव्य आयोजन किए थे, बुलाए थे इसको लॉर्ड मेरी को इंग्लैंड से दरबार बुला करके, उसके विरोध में जो है कि यह रास बिहारी बोस जो है इस पर बम फेंके। इसके बाद जो है कि आ, केस हुआ, गिरफ्तारी भी हुआ, कई आदमी इसमें जेल भी गए, फांसी की सजा भी हुआ था इनके बम फेंकने के जुर्म में। एक नवंबर उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में लाला हरदयाल ने गदर पार्टी की स्थापना किया था। क्वेश्चन आएगा कि लाला गदर पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो लाला हरदयाल, लाला हरदयाल। और गदर पार्टी की स्थापना कब हुआ था? तो गदर पार्टी की स्थापना हुआ था एक नवंबर उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी को। एक नवंबर उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी को किस पार्टी की स्थापना हुआ? गदर पार्टी की। कांग्रेस की पार्टी की स्थापना आपका हुआ था अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी को और गदर पार्टी की स्थापना हुआ था एक नवंबर उन्नीस सौ पंद्रह को, एक नवंबर उन्नीस सौ पंद्रह। अब हम आते हैं पंद्रह में ही कि उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में कांग्रेस अंग्रेज सरकार ने महात्मा गांधी को केसर हिंद की उपाधि दी थी, जिसको बाद में गांधी जी जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, उसके बाद गांधी जी जो है कि इसको त्याग दिए थे केसर हिंद की उपाधि। तो ध्यान रखिएगा कि महा है ना केसर हिंद की उपाधि किसे दिया गया? तो महात्मा गांधी को दिया गया था। कब दिया गया था? तो उन्नीस सौ पंद्रह में दिया गया था। बाल गंगाधर तिलक ने मार्च उन्नीस सौ सोलह में पूना में एवं एनी बेसेंट ने सितंबर उन्नीस सौ सोलह में मद्रास में होम लीग की स्थापना किया था। होम लीग याद रखिएगा, होम लीग की स्थापना दो बार हुआ है। तो प्रथम बार ज़्यादातर एग्जाम में वो क्वेश्चन पूछता है कि होम लीग की स्थापना किसने किया, तो उसमें आपको याद रखिएगा बाल गंगाधर तिलक और उसके बाद में श्रीमती एनी बेसेंट या सिर्फ एनी बेसेंट करके देगा। और कब किया गया था? तो उन्नीस सौ सोलह देगा। अगर अलग अलग पूछता है तो बाल गंगाधर तिलक कब किए थे? तो मार्च उन्नीस सौ सोलह में किए थे और एनी बेसेंट जो है कि सितंबर उन्नीस सौ सोलह में किए थे। एनी बेसेंट मद्रास में किए और ये जो है कि पूना में किए। कौन? बाल गंगाधर तिलक।
अब उन्नीस सौ सोलह में गांधी जी अहमदाबाद में साबरमती आश्रम की स्थापना किए। गांधी जी आपको पता ही होगा है ना कि भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के एक अग्रदूत माने जाते हैं, बहुत सम्मानित व्यक्ति हैं। इन्होंने अहमदाबाद में एक अपने रहने के लिए कहिए, चाहे मीटिंग करने के लिए कहिए, लोगों से मिलने के लिए कहिए, एक आश्रम की स्थापना किए थे जिसका नाना जगह का नाम था अहमदाबाद, जो गुजरात में पड़ता है। वह कब किए थे? तो उन्नीस सौ सोलह में किए थे, उन्नीस सौ सोलह में। इसके बाद ही अब आएंगे महात्मा गांधी भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में और बहुत सारे आंदोलन होंगे। कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन उन्नीस सौ सोलह, अब देखिए कहें ना कि उन्नीस सौ पंद्रह के बाद महात्मा गांधी का आगमन भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में हो जाता है, इससे पहले वह दक्षिण अफ्रीका में थे। तो उन्नीस सौ पंद्रह में जब वह उनको मिल गया कैसर हिंद की उपाधि, वह भारतीय राजनीति में घुस गए और वहां से इन्होंने एक अपने रुक रुकने के लिए जगह बनाया जिसका नाम था साबरमती आश्रम। वह अहमदाबाद गुजरात में है उन्नीस सौ सोलह में। और उन्नीस सौ सोलह में ही लखनऊ अधिवेशन हुआ था। कौन अधिवेशन हुआ था? लखनऊ अधिवेशन उन्नीस सौ सोलह में। वो यहाँ अपने बिहार से गए थे एक किसान, किसान का नाम था राजकुमार शुक्ल ने चंपारण में तिनकठिया प्रणाली, तिनकठिया प्रणाली आपको पता होगा कि किसान के पास तीन बटा बीस, कहने का मतलब आपके पास अगर बीस कट्ठा जमीन है तो बीस में से तीन कट्ठा जमीन में जो है कि आपको नील की खेती करना है। इसी को कहा जाता था कौन? तिनकठिया प्रणाली। और खेती करने वाले किसान को कहा जाता था नीलहा किसान। ठीक है, तो नीलहे किसान, इससे किसान इसका विरोध इसलिए करते थे कि इस नील की खेती करने से जमीन की उपज कम जाती थी और नील को अंग्रेज़ों को ही बेचना पड़ता था और वह औने पौने दाम में बेचते थे। अगर घाटा लग गया तो उसके हर्जाना जो है कि किसान को ही भरना पड़ता था। नीलहे जो अंग्रेज़ थे वह चंपारण के किसानों पर अत्यधिक जुल्म करते थे। यहाँ तक कि वहाँ रूल था कि अगर किसी सड़क के रास्ते अंग्रेज जाते हैं, अंग्रेज की घोड़ा जाती है, तो वहाँ से होकर के ये जो किसान होते थे वह अपने पशु को, बैल भैंस गाय को नहीं ले जा सकते थे। बहुत सारी समस्याएं थी जिसको राजकुमार शुक्ल ने जो है कि लखनऊ अधिवेशन में गांधी जी के सामने रखा, पूरे कांग्रेस के सामने रखा। और तब जो है कि गांधी जी आएंगे अब उन्नीस सौ सत्रह में चंपारण में ना चंपारण सत्याग्रह करने के लिए। तो आप देख रहे थे कि गांधी जी से राज राजकुमार शुक्ल मिले और उन्होंने उन्हें कहा कि आप आइए हमारे चंपारण में, जहाँ पर जो नीलहे किसान के साथ अत्याचार हो रहे हैं, तो उससे प्रभावित होकर गांधी जी आए और चंपारण सत्याग्रह हुआ। तो यहाँ से दो तीन क्वेश्चन पूछा जाता है जिसमें आपको बताया जा रहा है कि गांधी जी सत्याग्रह का दो बार प्रयोग किए थे। तो इससे संबंधित दो क्वेश्चंस आते हैं कि महात्मा गांधी सत्याग्रह का पहला प्रयोग कहाँ किए थे। तो सीधे पहला प्रयोग अगर आता है तो आप याद रखिएगा चंपारण उसका आंसर नहीं होगा, उसका आंसर होगा दक्षिण अफ्रीका। लेकिन जब क्वेश्चन आता है कि महात्मा गांधी भारत में सत्याग्रह का पहला प्रयोग कहाँ किए थे, तब आपको दक्षिण अफ्रीका नहीं होगा, तो आपको पश्चिम चंपारण कहिए, चंपारण कहिए। अभी तो चंपारण दो भाग में बट गया हुआ है, बट उस समय एक ही चंपारण था। सीधे हम लोग कहेंगे कौन सी चंपारण, भारत बिहार में पड़ता है ये। याद रखिएगा कभी कभी चंपारण न देकर के सिर्फ बिहार देता है, तो चंपारण जिला है बिहार का। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि महात्मा गांधी सत्याग्रह का पहला प्रयोग कहाँ किए थे, तो दक्षिण अफ्रीका में किए थे। और भारत में कहाँ किए थे, तो आप याद रखिएगा उन्नीस सौ सत्रह में कहाँ किए थे, चंपारण में। इससे संबंधित एक और क्वेश्चन आता है कि चंपारण सत्याग्रह कब हुआ था, तो चंपारण सत्याग्रह कब हुआ था, उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में कहिए। या चंपारण किसान आंदोलन कब हुआ, चंपारण किसान आंदोलन, तो उसका भी आंसर यही होता है उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में। अब बता ही है कि किसके विरोध में हुआ था यह, तो तीन कठिया प्रणाली के प्रयोग में। तीन कठिया प्रणाली क्या है, तो आपको बताए थे कि तीन बटा बीस कट्ठा में जो है कि आपको नील की खेती करना पड़ता था। और सिर्फ इतना ही नहीं था, आपको बताए हैं कि इसके अतिरिक्त भी जो अंग्रेज नीलहे किसान थे वह किसानों के साथ बहुत सारे जाति करते थे, उनके साथ परेशान करते थे उनको बहुत सारे तरीकों से, जिसमें आपको दो तीन बताए हैं कि जिस रास्ते से होकर अंग्रेज के बग्गी जाता था गाड़ी, उस रास्ते से होकर के किसान अपने मवेशी को नहीं ले जा सकते थे। इसके अतिरिक्त उनके यहाँ कोई बीमार पड़ जाए या कोई जग तैयार हो तो भी उन्हीं को देना पड़ता था किसानों को इसका आ, पैसा जो खर्च होता था। प्लस किसान क्या कहते हैं कि नील के व्यापार में घाटा लग गया तो उसका भी भरपाई किसान को ही करना पड़ता था। उसके बाद आता है उन्नीस सौ सत्रह के बाद उन्नीस सौ अठारह ईस्वी। उन्नीस सौ अठारह ईस्वी गांधी जी के लिए काफ़ी अच्छा रहा। इसी के बाद गांधी जी एक राष्ट्रीय स्तर के नेता बन गए थे। उन्नीस सौ अठारह में एक अहमदाबाद मिल में आंदोलन हुआ था, उसके बाद खेरा आंदोलन हुआ। तो उन्नीस सौ सत्रह के चंपारण आंदोलन, अहमदाबाद अठारह में और खेरा आंदोलन अठारह में, यह तीन गो आंदोलन ने गांधी जी को एक राष्ट्रीय स्तर का बड़ा नेता बनाकर रख दिया। अब गांधी जी पूरे भारत भर में जाने जाने लगे और उनका लोहा अंग्रेज भी मानने लगा था।
इसके बाद आया उन्नीस सौ उन्नीस, यह जालियांवाला बाग हत्याकांड। ये उससे आ, पहले जालियांवाला बाग हत्याकांड से पहले हम लोग जानेंगे रॉलेट एक्ट। रॉलेट एक्ट क्या है, जिसको काला कानून कहा गया। इसमें जो है कि हमारे एक लाला लाजपत राय मारे गए थे लाठी से। आइए उनको जानते हैं। पहले बताते हैं आपको हम कि उन्नीस मार्च उन्नीस सौ उन्नीस को रॉलेट एक्ट लागू किया गया था। उन्नीस मार्च उन्नीस सौ उन्नीस को रॉलेट एक्ट लागू किया गया। अब रॉलेट एक्ट क्या है? तो रॉलेट एक्ट किया गया जिसके अनुसार संदेह संदेह के आधार पर किसी भी व्यक्ति को गिरफ्तार कर, है ना, उस पर गुप्त रूप से मुकदमा चलाकर दंड दिया जा सकता था, जिसे भारतीयों ने क्या कहा? काला कानून कहा। तो क्वेश्चन पूछेगा कि रॉलेट एक्ट अगर ट्वेल्थ में आप पढ़ते हैं, टेंथ में पढ़ते हैं, तो पूछेगा कि रॉलेट एक्ट क्या है। तो उसमें आता है कि उन्नीस सौ उन्नीस मार्च उन्नीस सौ उन्नीस को रॉलेट एक्ट लागू किया गया, जिसके अनुसार संदेह के आधार पर किसी भी व्यक्ति को गिरफ्तार कर उस पर गुप्त रूप से मुकदमा चलाकर दंड दिया जा सकता था, जिसे रॉलेट एक्ट कहते हैं, जिसे भारतीयों ने काला कानून कह करके विरोध किया था। इस विरोध के दरमियान में हमारे एक नेता लाला लाजपत राय को अंग्रेजों ने इतना मारा कि इनका मृत्यु तक हो गया। लाजपत राय, लाला लाजपत राय, याद रखिएगा, इनका मृत्यु हो गया था किस आंदोलन में? तो ये इनके विरोध में आंदोलन, ये विरोध में कहिए, रॉलेट एक्ट के विरोध में, लाला लाजपत राय का। आगे हमारा है जालियांवाला बाग हत्याकांड। देखिए यहाँ तो काफी शॉर्ट में है, आपको मैं समझा रहा हूं कि जालियांवाला बाग हत्याकांड तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ था। तो कहाँ हुआ था? तो पंजाब के एक अमृतसर शहर है, अमृतसर शहर में नहीं हुआ था। वस्तुतः जो यह जालियांवाला बाग है वह अमृतसर शहर से दूर थोड़ा सा है। बैसाखी पूर्णिमा का समय था उस दिन, और यही रॉलेट एक्ट के विरोध में वो चूंकि शहर से दूर था इसलिए उन्हें यह पता नहीं था कि शहर का कंडीशन क्या है। वहाँ पर जो है कि मीटिंग के लिए आ, रोक लगा दिया गया है। ये लोग निर्भीक होकर के जालियांवाला बाग में मीटिंग कर रहे थे आए के प्रोग्राम के लिए। तो उस समय आ, वहाँ पर जनरल डायर नाम का एक जो अंग्रेज अधिकारी था, वह बिना चेतावनी दिए उस बाग में घुस करके, बाग चूंकि चारों ओर से घरों से घिरा हुआ था, उसमें जाने आने के एक पतली रास्ता संकरा था, एक ही रास्ता था, और उसके बीच में एक कुआं।
तो जब जालियांवाला बाग बाग में मीटिंग चल रहा था उस समय जनरल डायर नाम का आदमी प्रवेश करता है और बिना लोगों को चेतावनी दिए अंधाधुंध गोलियां चलाना आरंभ कर देता है, जिसमें हजारों लोग मारे जाते हैं। प्राण बचाने के लिए सैकड़ों लोग इस कुआं में कूदते हैं ताकि मुझे गोली ना लगे, लेकिन एक के बाद एक इतना व्यक्ति इसमें कूद जाता है कि दबकर के ही उसमें लोग मर जाते हैं। तो इसको भारतीय इतिहास में जलियांवाला बाग हत्याकांड के नाम से जाना जाता है। ज़्यादातर इससे दो क्वेश्चंस आते हैं कि जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ था। और यह जलियांवाला बाग कहाँ है, तो पंजाब के अमृतसर शहर में है। और गोली किसने चलवाया था, तो जनरल डायर ने चलवाया था। लेकिन ये जब चला करके चला गया, यहाँ पर बहुत सारे विरोध हुआ, तो अंग्रेज इसको ट्रांसफर कर लिए अपने यहाँ इंग्लैंड बुला लिए। लेकिन इसको बचने वाला कहाँ था, इसको तो मरना ही था। कैसे हुआ कि जालियांवाला बाग हत्याकांड के गवर्नर माइकल ओ डायर जो भाग करके यहाँ से इंग्लैंड चला गया था, वापस कर लिया गया था। यहाँ से एक युवक जिसका नाम था उधम सिंह, उसको जा करके इंग्लैंड में तलाश करके वह जहाँ था उसको वहां पर गोली मार करके हत्या कर दिया। इसका नाम याद रखिएगा कि पूछता है कि जलियांवाला बाग हत्याकांड के जो दोषी थे ओ डायर, माइकल ओ डायर, उसका हत्या किसने किया था, तो किसने किया था, उधम सिंह ने किया था। जालियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में महात्मा गांधी ने केसर ए हिंद, केसर ए हिंद की उपाधि महात्मा गांधी को मिला था तो उन्नीस सौ पंद्रह में मिला था, आपको हम सिखाए बताए हुए थे। और यह उन्नीस सौ उन्नीस में जो है कि इस पदवी को त्याग दिए। किस पदवी को? केसर ए हिंद की पदवी को। कौन? महात्मा गांधी। और रविन्द्रनाथ टैगोर त्यागे थे सर की उपाधि। और एक और क्वेश्चन है जमुना लाल बजाज, जमुना लाल बजाज ने राय बहादुर की उपाधि त्याग दिया था। ये तीनों क्वेश्चन बहुत ही वी वी आई में है, इंपॉर्टेंस है कि कैसर हिंद की उपाधि किसने त्यागा? महात्मा गांधी ने। सर की उपाधि रविन्द्रनाथ टैगोर ने, और राय बहादुर की उपाधि जो है कि जमुना लाल बजाज ने। जालियांवाला बाग हत्याकांड के जांच के लिए सरकार ने नौ अक्टूबर उन्नीस सौ उन्नीस को हंटर कमेटी की स्थापना किया, जो यह जांच कर रही थी कि जलियांवाला बाग में कितने लोग मरे हैं, कितने घायल हुए हैं, क्या हुआ नहीं हुआ, कौन दोषी है नहीं है। तो इस तरह से आप ध्यान रखेंगे।
कि आ, इस तरह से हम जलियांवाला बाग तक आपको पढ़ाते हैं। इसके बाद ये पार्ट सेकेंड आएगा, वहाँ से हम लोग खिलाफत आंदोलन शुरू करेंगे। तो आप इसको बार बार देखें, दो तीन बार देखें, जो पॉइंट इंपॉर्टेंट लगता है लिखे, एक स्क्रीनशॉट ले ले, वीडियो को शेयर करें, कमेंट करें, लाइक करें और जुड़े रहे चैनल से। इसके लिए आप सब्सक्राइब कर लें हमारे चैनल को। आगे हम पूरे इतिहास से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण घटनाएं हैं उसको सीरीज वाइज डालते रहेंगे, है ना। मस्त रहें, पढ़ते रहें।